आप सब्सक्राइब कीजिए एंप्रेमेंट्स पॉंट चैनल को और पाइए गवर्मेंट जोब्स की लेटेस्ट अपडेट्स और साथी बेल आइकन को प्रेस करना नभूलें न मस्कार साथियो बहुत बहुत स्वागत आपका एंप्रेमेंट्स पॉंट में अच bapt करने वाले हैं नहीं then कर लीजिए कि आपने अब तक हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लिजे क्योंग या मिलती है सही जानकारी विल्कों सहलवासा में चलिए शुरू करते हैं तो साथी जो exam होगा paramedical vacancy के लिए ये होगा online computer based यानि CBT आपका आज़ित किया जाएगा computer based test होगा और ये single stage में होगा सिर्फ एक ही exam होगा उसी के बिसपर candidate को shortlist कर लिए जाएगा document verification के लिए सभी RRB का एक समान होगा और आप सिर्फ एक ही RRB के लिए apply कर सकते हैं एक ही online application form आप बर सकते हैं 90 मेंट का आपका ये question paper आएगा CBT में जो आएगा और उसमें 100 question होगे इसके लिए 30 मेंट का आतर समय उन candidate को दिये जाएगा जो विकलांग है तो विकलांग candidate को दो गंटे मिलेंगे वहीं बागी candidate को डिर गंटे में ही अपना paper करना होगा सो question इसमें आएंगे और ये mcq based होंगे objective type होंगे सही के लिए एक रंग दियाएगा गलत के लिए बनवाई 3 की negative mark होगी और जो पेपर आपका आएगा उसमें general awareness, arithmetic, general intelligence, reasoning और general science से समन्द प्रसन आएगे इसके अलावा आपकी professional ability से भी प्रसन पूछे जाएंगे बात करते हैं section wise marks की professional ability के यानि जो subject जिससे आपने बढ़ा है जिस post के लिए आपने बढ़ा है उस post के specific question होंगे 70 जिनके marks आपको मिलेंगे 70 वहीं general awareness के 10 question आएंगे 10 marks के लिए मिलेंगे math और reasoning के मिला के 10 question आएंगे total इसमेंसे 10 mark आपको मिलेंगे जनरल science के आएंगे 10 question और 10 marks आपको मिलेंगे इस परका 100 question होंगे 100 number होंगे और समय होगा एक गंता 30 मिनट one wise third की negative marking होगी सही के लिए एक अंग और गलत के लिए one wise third mark आपका काट लिया जाएगा minimum qualifying marks general और EWS के लिए है 40% OVCST के लिए है 30% ST के लिए है 25% pH candidate को अतरिक 2% का relaxation दिया जाएगा और ये 2% का relaxation तभी दिया जाएगा जब number of candidate उपलब्द नहीं होंगे pH candidate अगर proper candidate उपलब्द होते हैं तो उनको उनकी category according की percentage प्राप्त करनी होगी इस एक्जाम में तो जनरल वालों को 40% qualify करना होगा उसके बाद ही उनको मेरिट में सामिल किया जाएगा उनके marks के बेस पर तो 40% आपको minimum लाना है जनरल वालों को OVCST को लाना है 30% ST को 45% जब आपका एक्जाम हो जाएगा रियल टायाएगा तो उसके अत्रिक 15% extra candidate को भी बलाया जाएगा document verification के लिए क्योंकि बहुत सारे document verification बाहर हो जाते हैं railway में तो उन उनने कोई forgery की है तो आपको बाहर कर दिये जाएगा और आप और नहीं लेकर आते हैं तब यह आपको बाहर कर दिये जाएगा और railway ने एक बात और इस प्रस्ट कर दिये यहां कि अगर एक से ज्यादा सिप्ट में एक्जाम होगा तो आपका normalization जो marks से उनका किया जाएगा और normalization के बाद ही मेरिट बनाई जाएगी मेरिट के आधार पर आपको डोगोन वेरिफिक्शन के लिए बुलाए जाएगा अब बात कर लेते सब्जेक्ट में क्या क्या आएगा तो दस नमबर होंगे मैं तो इसमें जनर्रल मैथमेटिक्स में आएगा आपका नमबर सिस्ट इसको रूट रूट एज कैलकुलेशन कलेंडरों घडियां पाइप और सिस्टन से समद्धित प्रस्न आएंगे वहीं रीजिनिंग में एनालोगी अलपाबेटिकल नमबर सीरीज कोडिक डिकोडिंग इसके लाबा डाटर इंटरिप्रेशन और सायलोगिज्म रिलेशन जंबलिंग वेंड डाइग्राम इसके लाबा क्लासिफिकेशन एनलिटिक रीजनिंग इससे समद्धित प्रस्न आएंगे तो यह दोनों पांच पांच अंकों के आएंगे दसंक की टोटल होंगे जनल अवेर्नेस की बात करें तो इसमें बारत का सवतनता आंदोलन बारत की राइनिती संविधान बारत गर्थवरस्ता पर्रावाट से समद्धित खेल कूद इसके लावा वेग्यानिक खोजे और टेकनलोजी डपलोमेट से समद्धित प्रसन आपसे पूशे आएंगे यह भी आएंगे दसंकों के जनल साइंस के बात करें जनल साइंस का जो कुशन अंक दिये जाएंगे आपको प्रफेशन सब्जेक्ट के वो पोस्ट वाइज अलग से और हमने इस वीडियो के डिस्क्रप्शन में लिए रखा है आप वहां से डाउलोड करके देख सकते हैं कि आपका क्या आएगा आपकी पोस्ट के लिए दिया हुआ है पोस्ट वाइज अलग है क्योंकि पोस्ट वाइज सर्टिफिकेट जो है डिप्लोमा जो है अलग है इस प्रकार सभी पोस्ट के लिए अलग लग दिया हुआ है उन्हें इस वीडियो के डिस्क्रप्शन में लिंक दे दिया है वहां से डाउलोड करके देख सकते हैं कि आपके पोस्ट के रहे हैं और आपको क्या क्या पढ़ना है सात्यों में अमीद आपको पसंद आया होगा इस वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आपने तक हमारी चनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लिए तो निया मितिया सभी को सल्वासा में धन्यवाद